इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
LDD Bioscience Euphorbium Dilution 1000 CH एक प्रभावी होम्योपैथिक उपचार है, जिसका उपयोग मुख्य रूप से श्वसन और त्वचा विकारों के प्रबंधन के लिए किया जाता है। ये सांस लेने में कठिनाई के साथ छाती के दबाव से राहत देता है और अस्थमा और ब्रोंकाइटिस से जुड़ी स्थितियों के प्रबंधन के लिए एक उत्कृष्ट उपाय है। ये श्लेष्म झिल्ली की सूजन और लगातार छींकने के साथ बहती नाक जैसे हे फीवर के लक्षणों को संबोधित करने में भी उपयोगी है। ये त्वचा के अल्सर, छाले और कीड़े के काटने पर भी दृढ़ता से संकेत दिया जाता है। इस उपाय से हड्डियों में जलन और अंगों में लकवा संबंधी कमजोरी से भी राहत मिल सकती है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, ऐंठन वाली खांसी और अस्थमा के श्वास संबंधी विकारों के साथ छाती में जमाव से राहत देता है। दो, गठिया और गठिया से जुड़े दर्द से राहत के लिए उत्कृष्ट उपाय। तीन, कीड़े के काटने से त्वचा में जलन पैदा करने वाली आंखों और गालों की सूजन को नियंत्रित करता है। चार, सर्दी जुकाम और कूल्हे के जोड़ों में दर्द की स्थिति को प्रभावी ढंग से कम करता है। पाँच, ये गले की खराश के इलाज में भी उपयोगी है, जिसके कारण निगलने में कठिनाई होती है। छह, आंतों के कीड़ों को रोकें जो दस्त, अपच और उल्टी का कारण बन सकते हैं। सात, ये संक्रमित गर्भाशय के कारण योनि से होने वाले सूजन वाले स्राव को कम करने में भी उपयोगी है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।